नमस्कार साथियों, आज मैं लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ राजस्थान की लोक कलाओं के बारे में महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी। ठीक है, तो वन लाइनर क्वेश्चन हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन और आंसर दे रखे हैं मैंने, तो बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं। फड़ के चित्रांकन में साधु के पात्र को किस रंग से चित्रित किया जाता है? तो साधु का जो पात्र है वो इसमें जो एक सिंबल दिया गया है रंग के बारे में, तो वो है सफ़ेद रंग। ठीक है, वाइट जो रंग है, वाइट कलर जो है वो साधु संतों के लिए दिया गया है। फिर बात करते हैं फड़ के चित्रांकन में देवियों को किस रूप से चित्रित किया गया है? तो फड़ में देवियों को चित्रित किया गया है नीले रंग से। ठीक है, नीले रंग से। फड़ के चित्रांकन में देवताओं को किस रूप में चित्रित किया गया है? तो देवताओं को जो चित्रित किया गया है वो लाल रंग में चित्रित किया गया है। ठीक है, फड़ चित्रांकन में राक्षसों को किस रंग में चित्रित किया गया है? तो वो किया गया है काला रंग। ठीक है, काला रंग दिया गया है राक्षसों को। ठीक है, तो नेगेटिव कलर है तो नेगेटिव लोगों के लिए। फिर बात करते हैं फड़ चित्रांकन में राजस्थान का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? फड़ चित्रांकन के लिए राजस्थान का प्रसिद्ध केंद्र है भीलवाड़ा। ठीक है, भीलवाड़ा जिले का शाहपुरा। ठीक है, भीलवाड़ा जिले का जो शाहपुरा स्थान है वो फड़ चित्रांकन के लिए राजस्थान में सुप्रसिद्ध है। फिर बात करते हैं किस फड़ चितेरे को इस लोक कला के लिए पद्मश्री अलंकरण प्राप्त हुआ है? तो वो प्राप्त हुआ है श्रीलाल जोशी को। ठीक है, जो प्रसिद्ध फड़ चितेरे हैं। ठीक है, श्रीलाल जोशी। राजस्थान की पहली महिला फड़ चितेरी कौन है? तो राजस्थान की पहली जो फड़ चितेरी महिला है वो है पार्वती जोशी। ठीक है, तो पहले हो जाएंगे श्रीलाल जोशी, दूसरी है पार्वती जोशी। महिलाओं में प्रथम पार्वती जोशी और पुरुषों में श्रीलाल जोशी। ठीक है, नेक्स्ट, प्रथम डाक टिकट जारी किया था तो वो किया गया था देवनारायण जी के जो फड़ है उस पर डाक टिकट जारी किया था भारत सरकार ने। फिर बात करते हैं राजस्थान की लोक कलाओं में सांझी के अंकन की परंपरा रही है, यहाँ सांझी किस प्र, किसका प्रतीक है? तो प्रतीक है पार्वती जी का। ठीक है, शिव की जो पत्नी है पार्वती जी, उनका प्रतीक है। ठीक है, फिर बात करते हैं भित्ति कोट की सांझी का अंकन विशेष रूप से कब होता है? भित्ति कोट की जो सांझी है उसका अंकन किया जाता है विवाह पर। ठीक है, विवाह जो सुअवसर होता है उस पर किया जाता है भित्ति कोट की सांझी का अंकन। नेक्स्ट, केले पत्तों की सांझियों के अंकन के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है नाथद्वारा। ठीक है, केले की सांझियाँ प्रसिद्ध है नाथद्वारा की, जो राजसमंद में स्थित है। फिर बात करते हैं केले पत्ते की सांझी की विषय वस्तु क्या होती है? तो वो होती है भगवान कृष्ण की चौरासी कोस की वन यात्रा। ठीक है, केले के पत्ते पर ये सांझी जो उकेरी जाती है वो भगवान श्री कृष्ण से संबंधित होती है और चौरासी कोस की जो वन यात्रा होती है उनके बारे में वर्णन किया जाता है। लोक कला भराड़ी का संबंध किस जनजाति से है? तो वो जनजाति है भील। ठीक है, भील जनजाति से लोक कला जो भराड़ी है वो संबंधित है। भील समुदाय में विवाह के अवसर पर भराड़ी का घर की दिशा जो है वो किस दीवार पर होती है? वो है पूर्व दीवार पर। ठीक है, पूर्व दीवार जो होती है उस पर भील समुदाय का जो भराड़ी है वो बनाया जाता है उसकी दीवारों पर। फिर बात करते हैं पाना का चित्रांकन किस पर किया जाता है? पाना का चित्रांकन कागज पर किया जाता है। ठीक है, विवाह के अवसर पर किस देवता के पाने की पूजा होती है? तो वो है श्री गणेश जी की, ठीक है, जैसे पाना पाठ कहते हैं ना, वही श्री गणेश जी से संबंधित है। नेक्स्ट, दिवाली के अवसर पर किस देवी के पाने की पूजा होती है? तो वो पाना की पूजा, पूजा की जाती है लक्ष्मी जी के, ठीक है, श्री गणेश जी की तो विवाह पर और लक्ष्मी जी की दीपावली पर। फिर बात करते हैं लकड़ी के कपाट युक्त मंदिर को क्या कहा जाता है? तो लकड़ी के जो कपाट युक्त मंदिर होते हैं उनको कावड़ कहा जाता है, ठीक है, कावड़ यात्रा निकालते हैं ना, वही संबंधित है इससे। दक्षिणी राजस्थान में विवाह के अवसर पर मानक थंभ का निर्माण किया जाता है, इसे किस नाम से जानते हैं? तो वो जाना जाता है मोबण के नाम से, ठीक है, मोबण के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, लोक अंचल में शरीर पर डाम का अंकन क्यों किया जाता है? तो उसका सही आंसर है बीमारियों से बचाव के लिए, पहले किया जाता था, अब प्रचलन में नहीं है। आदिवासियों के अंचल में मृत भोपों व पुजारियों की मूर्तियों को मंदिर के बाहर लगाई जाती थी, उन्हें क्या कहा जाता था? तो वो कहा जाता था चीरे, ठीक है, जो चीरे नावा फूल जो होते हैं वो गले में इसीलिए पहने जाते थे, ठीक है। नेक्स्ट, बंजारा समुदाय के लोग अपने पूर्वजों की मूर्त गले में धारण करते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो वो कहा जाता है बेवत, ठीक है, बेवत। व्हील का निर्माण किया जाता है, व्हील का निर्माण मिट्टी व गोबर के जो मटके बनाए जाते हैं उनके बहुत बड़े बड़े, तो उनको व्हील का व्हील कहा जाता है, ठीक है, मिट्टी गोबर के बनते हैं। ओबरा व ओबरी किस उपयोग में लाए जाते हैं? ओबरा व ओबरी जो हैं वो अनाज को सुरक्षित रखने के लिए लाए जाते हैं उपयोग में, ठीक है दोस्तों, आज बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।